hello friends, कैसे हो? मेरा नाम है sanjiv manjotra और आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो है Redox reaction से ही। और ये जो भी हमारा जो टॉपिक होगा ये Redox reaction जो क्लास 11th का और जो ELECTROCHEMISTRY क्लास 12th में है, और दोनों के लिए एक टॉपिक कॉमन होने वाला है। ठीक है, जैसे कि हमने अपने पिछले लेक्चर्स में पढ़ा था, आ, क्या किया था उसमें हमने Oxidation number के बारे में पढ़ा था सारा ना, Oxidation number के बारे में, ऑक्सीडेशन क्या होती है, रिडक्शन क्या होती है, Redox reaction क्या होती है। ठीक है, आज हम बात करेंगे Redox reaction की टाइप्स। टाइप्स में भी जो आएगा मेन हमारा topic electrochemical cell. Electrochemical cell क्या है, ठीक है, किस तरीके से उसकी वर्किंग होती है, ये सारी चीज़ों के बारे में आज हम स्टडी करने वाले हैं और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक होने वाला है। चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा मैंने उस दिन थोड़ा सा हिंट दिया था आपको Redox reaction के बारे में, ठीक है, Redox reaction के बारे में मैंने आपको थोड़ा सा हिंट दिया था कि Redox क्या होता है, रेड प्लस ऑक्स, मतलब रिडक्शन ऑक्सीडेशन। ये भी बताया था मैंने, ऑक्सीडेशन क्या होती है, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, रिडक्शन क्या होती है, गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। ठीक है, तो अगर आपको नहीं पता तो पहले आप वो वीडियो देख लीजिए, आपको कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए, पानी की तरह का कंसेप्ट क्लियर होना चाहिए कि ऑक्सीडेशन क्या है, रिडक्शन क्या है, Oxidation number क्या होते हैं। ठीक है, अगर ये चीज़ें पता है तो ये टॉपिक बहुत आसान हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि अगर आप 11th के स्टूडेंट्स हो तो आपको 12th में पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि ELECTROCHEMISTRY में सेम चीज़ आएगी, पर 11th में ही आपका बेस अच्छा होना बहुत जरूरी है। ठीक है, तो चलो हम देखते हैं Redox reaction में जो मेन फोकस होगा आज वो होगा हमारा ELECTROCHEMICAL cell. चलो पहले हम बात करें कि Redox reaction में Redox reaction में दो तरीके की Redox रिएक्शंस होती हैं, डायरेक्ट डायरेक्ट Redox reaction और indirect indirect redox reaction. Redox reaction को मैं डायरेक्ट Redox reaction को मैं सिर्फ बेसिक से समझाऊंगा आपको, पर इस फोकस इस पे करेंगे। Redox reaction का मतलब रिडक्शन ऑक्सीडेशन होना, ऑक्सीडेशन और रिडक्शन साइमल्टेनियसली होना, उसे बोलते हैं Redox reaction. मतलब एक एटम लूज करेगा दूसरा गेन करेगा। तो डायरेक्ट में क्या है, डायरेक्ट में क्या है कि एक ही बीकर में एक ही बीकर में ऑक्सीडेशन भी हो रही है, रिडक्शन भी हो रही है। डायरेक्ट कह रहे हैं ना, एक ही बीकर में एक ही बीकर में ऑक्सीडेशन भी होगी, रिडक्शन भी होगी। मतलब एक ही बीकर में ऑक्सीडेशन एक इलेक्ट्रॉन लूज करेगा दूसरा गेन करेगा, तो वो तो होगी डायरेक्ट। मैं उस पर ज्यादा फोकस नहीं करूंगा अभी, क्योंकि जो मेन चीज हमारी है वो क्या, इनडायरेक्ट Redox reaction. ठीक है, तो यही ऑक्सीडेशन और रिडक्शन जो होगी अगर वो दोनों अलग अलग वेसल्स में होगी, ऑक्सीडेशन अलग और रिडक्शन अलग, अलग अलग वेसल्स में होगी, तो उसे बोलते हैं इनडायरेक्ट Redox REACTION. क्या बोलते हैं? Indirect redox reaction. उसके लिए दो बीकर्स लेंगे, ठीक है। उस इसमें क्या था, एक ही बीकर लेंगे हम। इनडायरेक्ट में क्या, दो बीकर लेंगे, एक में ऑक्सीडेशन होगी, एक में रिडक्शन होगी, और दोनों को हम कनेक्ट करेंगे, ठीक है। वो कैसे करेंगे आगे हम देखते हैं, ठीक है। तो पहले डेफिनेशंस देख लेते हैं हम क्या कहते हैं और डायरेक्ट क्या होती है और Redox इनडायरेक्ट Redox REACTION क्या होती है। जैसा मैंने कहा डेफिनेशन की क्या कहती है, the reaction in which oxidation and reduction takes place in the same vessel. अगर सेम वेसल में ऑक्सीडेशन रिडक्शन हो रही है तो वो डायरेक्ट Redox REACTION है। अगर reaction in which oxidation and reduction take place in separate vessels, अगर सेपरेट वेसल्स में ये चीज हो रही है, जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हो रहे हैं एक जगह से दूसरी जगह पे, ठीक है, एक लूज कर रहा है दूसरा गेन कर रहा है, पर ये दोनों चीजें कहां पे हो रही है, अलग अलग वेसल्स में हो रही है, तो वो क्या होगी हमारी इनडायरेक्ट Redox REACTION. इसकी एग्जांपल हमारे पास इलेक्ट्रो, अभी मैं बताऊंगा, electrochemical cell, electrochemical cell, galvanic cell, voltaic cell, एक ही नाम, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं उसकी डायग्राम बनाते हैं। डायग्राम बना के आपको मैं उसकी, उसके बारे में समझाऊंगा कि किस तरीके से उसकी वर्किंग होगी, ठीक है। चलिए देखते हैं अभी। जैसा कि अभी मैंने बात कही कि अभी हम बात करेंगे ELECTROCHEMICAL CELL के बारे में, galvanic cell के बारे में या VOLTAIC CELL, नाम उसका सेम है। इस ELECTROCHEMICAL CELL में क्या होगा कि जो केमिकल एनर्जी, ELECTROCHEMICAL CELL क्या होता है, जिसमें केमिकल एनर्जी को हम इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करेंगे। किसको? केमिकल रिएक्शंस होंगी, केमिकल एनर्जी होगी ना, केमिकल रिएक्शंस होगी, उसको हम किसमें कन्वर्ट कर रहे हैं, we are converting it into the electrical energy. तो ये किसकी सहायता से होगा, किसकी हेल्प से होगा, that is due to the electrochemical cell. ELECTROCHEMICAL CELL में हमारी केमिकल एनर्जी किसमें कन्वर्ट होती है, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। और उसकी बेस्ट एग्जांपल हमारे पास क्या है, that is the ELECTROCHEMICAL CELL. ये कैसे काम करेगा, देखिए इसमें हम क्या करते हैं, एक एनोड दूसरा कैथोड, ठीक है, एक दो इलेक्ट्रोड्स लेंगे, इलेक्ट्रोड्स मतलब एनोड और कैथोड, ठीक है। अब एनोड, एनोड पे, एनोड हम क्या लेंगे, इसमें जिंक लेंगे, जिंक रॉड, जिंक रॉड, इसको अपने ही सॉल्यूशन में डालेंगे, आयंस इसके जो है जिंक सल्फेट में डालेंगे, वन मोलर कंसंट्रेशन, ठीक है। अब ये क्या है हमारा, हमने पता, हमें पता है कि एक एनोड होगा, एनोड का मतलब याद रखना ये चीज आपको, आ, इस तरीके से हिंट यहां पे लिख देता हूं थोड़ा सा, लोन, ठीक है, लेफ्ट साइड पे ऑक्सीडेशन करेगा, एनोड होगा, नेगेटिव चार्ज होगा। मतलब कहने का मतलब कि एनोड होगा जिस पे चार्ज क्या होगा, नेगेटिव होगा, वो क्या करेगा, ऑक्सीडेशन करेगा, और वो लेफ्ट साइड पे हम लिखेंगे लोन। लेफ्ट साइड पे, ठीक है, ओ से ऑक्सीडेशन करेगा, ठीक है, ए से एनोड होगा। एनोड कौन होगा, जो ऑक्सीडेशन कर रहा है, ओ फॉर ऑक्सीडेशन, एन का मतलब नेगेटिव, इसका मतलब यहां पे चार्ज क्या आएगा हमारा, नेगेटिव, नेगेटिव चार्ज। ये क्या हमारा जिंक रॉड जो क्या करेगी, जो क्या करेगी, ऑक्सीडेशन करेगी। ऑक्सीडेशन का मतलब जो इलेक्ट्रॉन लूज करेगी। अब ये क्या हमारी कैथोड, कॉपर रॉड ले लो, कॉपर रॉड, ठीक है, कॉपर रॉड, इसको भी हम किसके अपने ही सोल्यूशन में डाल देंगे इसको, कॉपर सल्फेट वन मोलर, ठीक है। अब क्या किया, एक एनोड लिया, ये वाला एनोड हमारा, दूसरा हमारा कैथोड। एनोड का मतलब जो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, लूज का मतलब जो ऑक्सीडेशन करेगा, यही चीज, ठीक है। एनोड का मतलब ये जिंक रॉड एनोड है, मतलब क्या करेगा, ये ऑक्सीडेशन करेगा। चार्ज क्या होगा, नेगेटिव होगा। ये आपको एक चीज याद रखो, दूसरी चीज याद रखने की जरूरत नहीं है, एक रखोगे दोनों रखोगे तो कंफ्यूज होगे, ठीक है। तो इसमें अगर हम बात करें तो ये क्या है, कॉपर सल्फेट, इसको कॉपर रॉड इसमें डिप की, तो ये क्या कैथोड, इस पे चार्ज क्या आएगा, पॉजिटिव। एनोड पे चार्ज नेगेटिव, कैथोड पे चार्ज पॉजिटिव, ये चीज याद रखनी है आपने, ठीक है। अब इसको हमने इस तरीके से लगा दिया, एमीटर लगा दिया, और इसकी नीडल हमें बताएगी कि इलेक्ट्रॉन्स किधर मूव कर रहे हैं, ठीक है। चलो अभी देखते हैं। अब इस पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज, इन्वर्टेड यू ट्यूब लगा देते हैं इस तरीके से। ये क्या लगाया, ये क्या लगाया, ये लगाया साल्ट ब्रिज। ये क्या लगाया, साल्ट ब्रिज। क्या काम इसका, क्यों लगाया? इसमें क्या डालते हैं, इलेक्ट्रोलाइट, कोई भी डाल सकते हो, KCl डाल सकते हो, पोटेशियम नाइट्रेट डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो। चलो KNO3 ले लो, पोटेशियम नाइट्रेट ले लो, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट वो जो जो टूटता है और क्या देता है, पॉजिटिव और नेगेटिव आयन, ठीक है। ये टूटेगा तो K प्लस देगा और NO3 नेगेटिव देगा। तो ये साल्ट ब्रिज, इसको यहाँ पे कॉटन प्लग लगा देते हैं, इसको डिप कर दिया हमने इसमें, अब, अब क्या है यहां पे इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे किधर को, नीडल शो कर रही है कि जिधर को नीडल शो कर रही है, मूव कर रही है, जिस डायरेक्शन में है वो डायरेक्शन क्या शो कर रही है कि इलेक्ट्रॉन्स इधर मूव कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉन्स किधर मूव कर रहे हैं, इस साइड पे। इस साइड पे मतलब इसने लूज किए होंगे, इसने लूज किए होंगे, ठीक है। ऑक्सीडेशन वाला क्या करता है, लूज करता है। इसका मतलब ये जिंक रॉड ने इलेक्ट्रॉन लूज किए होंगे, लूज किए होंगे तभी इलेक्ट्रॉन्स इधर चले गए, क्योंकि नीडल भी तो बता रही है, नीडल बता रही है कि डायरेक्शन, जो नीडल की डायरेक्शन है वो बताएगी इलेक्ट्रॉन्स किधर मूव करें। जिधर इलेक्ट्रॉन्स मूव करेंगे उसके ऑपोजिटली क्या फ्लो करेगा, करंट, ठीक है। तो अब इसका काम क्या था, क्या हुआ ये, सिंपली वही चीज जो हमारे डायरेक्ट Redox रिएक्शन में क्या होता है कि ये दोनों चीजें ऑक्सीडेशन रिडक्शन एक ही वेसल में हो रही है, यहां पे दो डिफरेंट वेसल्स में हो रही है, बस कहानी इतनी है। पिछले लेक्चर में क्या किया था मैंने आपको एक इक्वेशन लिखवाई थी, zinc plus copper sulphate zinc two plus लिखवाई थी, वही चीज यहां पे हो रही है। तो अब यहां पे क्या हुआ, जिंक क्या कर रहा है, जिंक क्या कर रहा है यहां पे, जिंक क्या करेगा, ये जिंक रॉड क्या कर रही है, ये इलेक्ट्रॉन्स लूज कर रही है, यहां पे खत्म होती जा रही है। जिंक अपने इलेक्ट्रॉन्स लूज करेगी, लूज करेगी तो क्या बनेगा, जिंक टू प्लस। इसे बोलते हैं ऑक्सीडेशन, यहां पे लिख लो ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन बोलते हैं। ये क्या, क्या बोलते हैं इसको, ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन। इसने लूज किया दो इलेक्ट्रॉन्स और ये क्या हो गया, जिंक टू प्लस बन गया, मतलब यहां पे खत्म होता जा रहा है। दूसरी तरफ क्या हो रहा है, उधर क्या हो रहा है, कॉपर टू प्लस, ये कॉपर टू प्लस, क्योंकि कॉपर सल्फेट जब टूटता है, कॉपर सल्फेट टूटेगा तो क्या बनेगा, सी यू टू प्लस और सल्फेट टू नेगेटिव। इसका मतलब ये सी यू टू प्लस जो है, कॉपर टू प्लस क्या करेगा, ये दो इलेक्ट्रॉन्स जो आए उसको क्या करेगा, गेन करेगा और क्या बन गया, कॉपर सॉलिड। मतलब ये कॉपर यहां पे डिपॉजिट होनी शुरू हो जाएगी, ये वाली यहां पे ये डिपॉजिट हो रही है, कॉपर डिपॉजिट होनी शुरू हो जाएगी। इसने गेन किया, ये क्या थी, रिडक्शन हाफ रिएक्शन, ठीक है, इसको मैं ऐसे करूं। इसने लूज किया, लूज किया, दो इलेक्ट्रॉन लूज किए, इलेक्ट्रॉन चले गए इधर, और ये यहां पे बैठा था कॉपर टू प्लस, इसने दो इलेक्ट्रॉन्स को गेन कर लिया और ये गेन करने के बाद कॉपर सॉलिड बन गया और ये सॉलिड यहां पे डिपॉजिट होनी शुरू हो गई। ये होगी ऑक्सीडेशन हाफ रिएक्शन और ये होगी हमारी रिडक्शन हाफ रिएक्शन। मतलब हुआ क्या, एक बंदा ऑक्सीडेशन कर रहा है, दूसरा रिडक्शन कर रहा है। मैंने क्या कहा था कि आप ऐसे पैसे नहीं बांटते, ठीक है, आप गली में बाजार में जाओगे और ऐसे पैसे बांटते जाओगे, आपको लगेगा कि हाँ ये बंदा पैसे लेने वाला, तभी आप उसको पैसे दोगे, ठीक है। अगर आपके बैगर वहां पे भिखारी कोई बेचारा जरूरतमंद बंदा है, उसको आपको लगेगा कि ये जरूरतमंद बंदा, तभी आप उसको कोई हेल्प करोगे, ठीक है। अगर आपको पता कि वो नहीं ठीक है बंदा, तब उसकी हेल्प करने की क्या जरूरत है, मतलब दूसरा बंदा गेन करने वाला होगा तभी आप लूज करोगे। तो ये भी ऐसे ही चल रहा है, यहाँ पे भी ये तभी लूज करेगा अगर वो गेन करने वाला बंदा होगा, ठीक है। यहाँ पे कॉपर क्या कर रहा है, गेन करने के लिए तैयार है, और ये जिंक क्या लूज करने के लिए तैयार है। तो ऑक्सीडेशन और रिडक्शन दोनों साइमल्टेनियसली होती हैं, एक ही टाइम पे होती है, ठीक है। तो सही बात है, ये क्या हुई, ऑक्सीडेशन हो कहां रही है, ये क्या है, एनोड पे, एनोड पे क्या हुआ ऑक्सीडेशन, और ये कैथोड पे क्या हुआ, कैथोड पे क्या हुआ रिडक्शन। अब मेन मेन चीज क्या थी यहां पे समझने वाली चीज, पर ये साल्ट ब्रिज क्यों लगाया फिर? देखो, अगर साल्ट ब्रिज लगाने का मतलब क्या है, फायदा क्या है कि हमारा एक तो सेल पूरा न्यूट्रल न्यूट्रल रहेगा और सेल जो होगा हमारा इलेक्ट्रिकली न्यूट्रलिटी बरकरार रहेगी, और दूसरी चीज क्या होगी कि पूरे का पूरे सर्किट है, इलेक्ट्रिक सर्किट होगा वो कंप्लीट होगा। किसके कारण? साल्ट ब्रिज के कारण। कैसे? देखिए अब ध्यान से समझना, अब ध्यान से समझो, ये मैं मिटाने लगा हूं यहां पे, ध्यान से समझिए इस चीज को कि अगर मैं कहूं ये जिंक रॉड, ये नेगेटिव एनोड, ठीक है। चलिए अब मान लो मैंने कहा कि ये लूज कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, लूज करेगा, लूज कर ही जाएगा, ठीक है। तो यहां पे मैंने क्या कहा था कि जिंक लूज करके क्या बना रही है, जिंक टू प्लस, तो यहां पे जिंक टू प्लस बढ़ता जाएगा, जिंक टू प्लस बढ़ता जाएगा, यहां पे जिंक टू प्लस की कंसंट्रेशन बढ़ जाएगी, पर हमें तो पूरा न्यूट्रल चाहिए। फिर क्या होगा, फिर इस पॉजिटिव बढ़े हुए चार्ज को, इसमें पॉजिटिव चार्ज बढ़ गया, ये जिंक टू प्लस बढ़ गया, इस टू प्लस को, पॉजिटिव चार्ज को न्यूट्रलाइज कैसे किया जाएगा? यस, तब हमारा काम आता है साल्ट ब्रिज। साल्ट ब्रिज में क्या है, देखिए साल्ट ब्रिज में क्या पड़ा हुआ है, के एन ओ थ्री टूटेगा, मैंने कहा इलेक्ट्रोलाइट है तो टूटेगा तो क्या बनेगा, K plus N O three negative. अब अगर यहां पे जिंक टू प्लस बढ़ गया तो यहां से एन ओ थ्री, ये वाला एन ओ थ्री टूटेगा ना, इलेक्ट्रोलाइट है ना, तभी टूटेगा ना, प्लस में और पॉजिटिव और नेगेटिव में। यहां से एन ओ थ्री निकल के यहां पे आएगा, यहां पे आएगा और इसको क्या करेगा, न्यूट्रलाइज करेगा। क्या करेगा इसको, ये इसको आके पॉजिटिव चार्ज को के एन ओ थ्री ले लो, के सी एल ले लो, कुछ भी ले लो, आप कुछ भी ले सकते हो, के टू एस ओ फोर ले सकते हो, पोटेशियम सल्फेट ले सकते हो, यहाँ पे अगर आप के टू एस ओ फोर भी ले सकते हो, के टू एस ओ फोर ले सकते हो, ठीक है। तब सल्फेट आयंस इधर आ जाएंगे, क्योंकि हमें पता है कि अगर टूटेगा तो क्या होगा, two K plus sulphate two negative ऐसे आएगा।
ठीक है, सल्फेट ले सकते हो, पोटेशियम नाइट्रेट ले सकते हो, ये कुछ भी कोई भी ले सकते हो, इसमें कोई हर्ज नहीं, केसीएल ले सकते हो। अब मेरा हमारा मकसद क्या था, हमारा मकसद क्या था, यहाँ पे बढ़ा हुआ पॉजिटिव चार्ज अब कौन न्यूट्रलाइज करेगा, कौन न्यूट्रलाइज करेगा, जो इसमें नेगेटिव होगा। नेगेटिव आया, ये पॉजिटिव है, पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस आपस में न्यूट्रलाइज हो गए। यहाँ पे तो कहानी ठीक है, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज बैलेंस हो गया। अब यहाँ पे क्या था, अब आपको पता है कि चलो ठीक है, कॉपर तो बेचारा क्या कर रहा था, टू प्लस ले रहा था। मैंने क्या कहा कि कॉपर, कॉपर, कॉपर का काम क्या था, कॉपर क्या कर रहा था, जैसे मैंने इक्वेशन पहले लिखवाई, कॉपर दो इलेक्ट्रॉन ले रहा है और क्या कर रहा है, रिडक्शन कर रहा है, कॉपर सॉलिड बनता जा रहा है, दो इलेक्ट्रॉन ले रहा था और कॉपर सॉलिड बन रहा था और कॉपर यहाँ पे डिपॉजिट हो रहा था। पर ये बेचारा अकेला रह गया सल्फेट, सल्फेट टू नेगेटिव, मतलब नेगेटिव चार्ज सल्फेट यहाँ पे बढ़ता गया, सल्फेट यहाँ पे बढ़ता गया, मतलब बढ़ता गया, मतलब नेगेटिव चार्ज बढ़ता गया ना यहाँ पे, यहाँ पे चार्ज कौन सा बढ़ गया, नेगेटिव चार्ज। अब कौन सी ऐसी चीज होगी, कौन सा ऐसी चीज यहां से इधर आएगी कि ये नेगेटिव चार्ज बैलेंस हो जाए। यस, हमारे पास क्या था, पोटेशियम के प्लस, यहां पे पोटेशियम आयंस आएंगे, कैटायन आएंगे, पोटेशियम कैटायंस यहां पे आएंगे, इस नेगेटिव चार्ज को, पोटेशियम कैटायन मतलब के प्लस, के प्लस यहां पे आएगा और सल्फेट टू नेगेटिव जो नेगेटिव चार्ज है इसको बैलेंस करेगा। तो यहां पे भी क्या हो गया, हमारा नेगेटिव चार्ज यहां पे भी बैलेंस हो गया और पॉजिटिव चार्ज यहां पे बैलेंस हो गया। जिंक टू प्लस बढ़ता जा रहा था ना यहाँ पे, पॉजिटिव, पॉजिटिव, पॉजिटिव चार्ज को किसने बैलेंस किया, नेगेटिव ने। नेगेटिव जो बढ़ रहा था उसको किसने किया, के प्लस ने, मतलब पॉजिटिव चार्ज ने। इस तरीके से क्या हुआ कि दोनों तरफ चार्ज क्या हो गए, न्यूट्रलाइज हो गए और <clears throat> हमारा जो सर्किट था पूरा कंप्लीट हो गया। ठीक है, तो साल्ट ब्रिज ने क्या किया, जो सेल की इलेक्ट्रिकल न्यूट्रलिटी थी वो क्या रखी, उसको स्टेबल रखा, बरकरार रखा। ठीक है, तो ये था हमारा ओवरऑल ELECTROCHEMICAL CELL के बारे में, साल्ट ब्रिज के बारे में, उसकी वर्किंग के बारे में मैंने आपको डिटेल में बता दी। और ये क्या था, इलेक्ट्रॉन्स इधर जा रहे हैं, ये डायरेक्शन बता रही है, इलेक्ट्रॉन्स इधर जा रहे हैं, मतलब ये कोई चीज लूज कर रही है यहां से। ये एनोड क्या कर रहा है, अपने इलेक्ट्रॉन्स, ये इलेक्ट्रॉन्स लूज कर रहा है और ये इलेक्ट्रॉन्स इधर चल गए, ये ले गया। ये क्या ले रहा था, कॉपर टू प्लस क्या कर रहा था, ये इलेक्ट्रॉन्स ले रहा था और बेचारे अकेले क्या बच रहे थे, सल्फेट बच रहा था, नेगेटिव चार्ज बढ़ता जा रहा था, बढ़ता जा रहा था। अगर इसको निकाल दें, इसको निकाल दें तो क्या होगा, चार्ज बढ़ जाएगा ना, न्यूट्रलाइज नहीं होगा तो सेल बंद, काम, काम करना बंद कर जाएगा। तो इसकी न्यूट्रलिटी बरकरार रखने के लिए हम क्या डालते हैं, लगाते हैं, साल्ट ब्रिज लगाते हैं। मतलब अगर यहाँ पे पॉजिटिव बढ़ रहा है तो नेगेटिव इधर से आ जाएगा, अगर यहाँ पे नेगेटिव बढ़ रहा है तो यहाँ से पॉजिटिव आ जाएगा, तो पूरे का पूरा सेल क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। ठीक है, तो हुआ क्या इसमें, हुआ भी यही कि यहाँ पे <clears throat> ऑक्सीडेशन और रिडक्शन हुई, एक ने ऑक्सीडेशन किया, यहाँ पे इस तरफ क्या हो रही है, ऑक्सीडेशन। एनोड क्या करती है, ऑक्सीडेशन, इलेक्ट्रॉन लूज करेगी। कैथोड क्या करेगी, रिडक्शन, मतलब इलेक्ट्रॉन्स गेन करेगी, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ELECTROCHEMICAL CELL कंप्लीट होता है, ठीक है। अब इसी चीज को अगर मैं रिप्रेजेंट करूं तो पहले तो उसी रिएक्शन को हम लिखते हैं कि किस तरीके से हम कह रहे थे कि जिंक ने क्या किया, लूज किया, ठीक है। कई बार हम इस, इस तरीके से माइन, इस तरीके से भी लिखते हैं, जिंक ने दो इलेक्ट्रॉन लूज किए, जिंक टू प्लस बन गया, ठीक है। इसको उठा के इधर लिख देते हैं, ऐसे भी लिख देते हैं कई बार, जिंक टू प्लस टू इलेक्ट्रॉन्स, इस तरीके से भी लिखते हैं, ठीक है। पहले में क्या हुआ, जिंक ने लूज किया, जिंक टू प्लस, मतलब ऑक्सीडेशन हुई, ठीक है। इसको मिटा देता हूं, एक चीज रखते हैं, ये ऑक्सीडेशन हुई। कॉपर ने क्या किया, दो इलेक्ट्रॉन्स गेन किए और कॉपर सॉलिड बन गया। ये एक्वस था, ये भी सॉलिड था, ये एक्वस था, ये रिडक्शन हुई। ओवरऑल रिएक्शन क्या बनी, overall reaction zinc plus copper two plus, zinc two plus, copper solid, solid aqueous, aqueous solid, ठीक है। तो ये हमारी बनी ओवरऑल रिएक्शन। देख लो यहां पे भी ऐसे ही है, Oxidation नंबर बढ़ जाए, मैंने बताया था Oxidation नंबर बढ़ जाए तो ऑक्सीडेशन। तो देखो यहां पे, यहां पे भी क्या हो रहा है, जिंक, जिंक से जीरो से प्लस टू बन रहा है, मतलब Oxidation नंबर बढ़ गया। Oxidation नंबर मैंने पहले ही चीजें बताई हैं पिछले लेक्चर में, जीरो से प्लस टू हो गया, मतलब ये Oxidation नंबर का बढ़ना भी ऑक्सीडेशन है। कॉपर टू प्लस से कॉपर जीरो हो गया, कम हो गया, Oxidation नंबर कम हो गया, मतलब वो क्या कर रही है, Oxidation नंबर कम होने का मतलब रिडक्शन हो रही है, ठीक है। तो एक बंदा क्या कर रहा है, ऑक्सीडेशन कर रहा है, दूसरा रिडक्शन कर रहा है, तो ये दोनों चीजें साइमल्टेनियसली होंगी, तो ये पूरी की पूरी ओवरऑल रिएक्शन बनेगी। ये oxidation half reaction, reduction half reaction, ये पूरी की पूरी ओवरऑल REDOX REACTION. अब इस पूरे सेल को रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, लेफ्ट साइड पे आप एनोड लिखते हो और ये दो लाइंस पैरेलल लाइंस क्या होती हैं, ये क्या शो करती हैं, इधर कैथोड लिखते हो, ये क्या शो करती हैं, ये salt bridge. ये जो पैरेलल लाइंस आ रही हैं, हम बार बार ये नहीं बनाएंगे, हम इससे इस तरीके से बना देंगे। तो एनोड में क्या हो रहा है, एनोड में क्या हो रहा है, जिंक से क्या बन रहा है, जिंक टू प्लस, सॉलिड से एक्वस, इसकी कंसंट्रेशन वन मोलर ले लो, और दो पैरेलल लाइंस, और ये क्या है, कॉपर कॉपर टू प्लस से क्या हो रहा है, कॉपर सॉलिड बन रहा है, ठीक है। इस तरीके से हम लेफ्ट साइड पे जो होगा वो क्या होगा, एनोड, और राइट साइड पे क्या होगा, कैथोड। इसकी भी कंसंट्रेशन लिख देनी है। तो मतलब इस तरीके से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं ई सेल को, ELECTROCHEMICAL CELL को। इसकी आगे हम पढ़ेंगे, आगे सारी चीजें आएंगी, ई कैथोड माइनस ई एनोड वगैरह पढ़ेंगे। अगर सिंपल जनरल जनरल चीज बता रहा हूं आपको कि लेफ्ट साइड में एनोड, राइट साइड में कैथोड, और सेंटर में जो दो पैरेलल लाइंस आती हैं उसे हम बोलते हैं, वो क्या इंडिकेट करती है, salt bridge को, ठीक है। तो ये था हमारा आज बहुत ही इंपॉर्टेंट जो आपकी 12th क्लास में भी काम आने वाला है, ELECTROCHEMICAL CELL, galvanic cell, voltaic cell, ठीक है, इनडायरेक्ट REDOX REACTION की एग्जांपल, ठीक है। होप आपको ये लेक्चर अच्छे से क्लियर हो गया होगा। एक दो बार दोबारा देखिए, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा। पर इससे पहले आप जो पिछली वीडियोस है उसका लिंक तो आपको मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में भी और आई बटन पे भी, वो देखिए, फिर ये टॉपिक आपको आसान लगेगा, ठीक है। इजाजत दीजिए, thank you, good bye, take care, take care.